Hey guys, Samsung Galaxy S9 is here Unfortunately, मेरे पास Galaxy S9 नहीं है बट आज मैं इसके सबसे interesting feature के बारे में आपसे बात करूँगा और आप मुझे बताना कि ये feature आपको कितना interesting लगा Guys, अगर आप पहली बार i4 Unbox पे विजिट कर रहे हो हो तो please hit the subscribe button and bell icon को भी प्रेस कर दो ताके कोई भी upload होने वाले वीडियो की notification आप से मिस ना हो Hey what's up guys, मैं हूँ आपका दोस्त हिमरान and you're watching i4 Unbox Guys, Galaxy S9 में सबसे ज्यादा camera को highlight किया गया है S9 का USB है, इसका camera Megapixel को भूल जाएए, इसमें मिलेगा आपको variable aperture जी हाँ, dual aperture, अब तक हमने सुना था 13 Megapixel with 1.9 aperture या फिर F 1.8 aperture या फिर 1.7 aperture But guys, यहाँ dual aperture, S9 में dual aperture मिलेगा आपको एक F 2.4 and दूसरा F 1.5 Guys, मैं कोई photographer नहीं हूँ और ना मुझे बहुत ज्यादा जानकारी है Photography के बारे में, but मैं इतना जानता हूँ, aperture जितना कम होगा Image इतना ज्यादा bright होगा, output हवे उतना ज्यादा bright मिलेगा And aperture जितना ज्यादा होगा, image इतना ही dark मिलेगा And crispy यहां Samsung Galaxy S9 का जो dual aperture है यह बिलकुल human eye जैसा काम करेगा जिस तरह हमारी आखे बहुत तेज रोशनी में सुकर जाती है And अंधेरे में, dark situation में आखे बिलकुल फैल जाती है ठीक, इसी तरह Samsung का यह dual aperture वाला camera काम करने वाला है Samsung ने एक नया mode दिया है, smartphone camera technology को और मुझे लगता है, एक दो साल में हम imagine नहीं कर सकते कि हमारा smartphone कितना powerful हो जाएगा Guys, ऐसे quick update के लिए आप i4 Unbox को subscribe कर सकते हो After all, मैं हूँ आपका दोस्त इमरान, देखते रहिए i4 Unbox